अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है, यूज़फुल लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। आपके लाइक देने से मुझे बहुत ज़्यादा हौसला मिलता है और अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने का मन करता है, तो लाइक ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। आज मैं आप लोगों को बालों को जल्दी से लंबा करने का तरीका बताने वाली हूँ। यहाँ पे आप मेरी पिक्चर देख सकते हैं, इधर भी आप मेरी पिक्चर देख सकते हैं। ये दोनों ही पिक्चर्स कुछ साल पुरानी हैं और मेरे बाल देख रहे हैं आप छोटे-छोटे ही हैं। मेरी पुरानी पिक्चर है और ये मेरी अभी की पिक्चर है और आप मेरे बालों की लंबाई देख सकते हैं और ख़ुद से कंपेयर करके आप बता सकते हैं कि मेरे बालों की लंबाई काफ़ी अच्छी खासी इंक्रीज़ हो चुकी है। हमेशा से मैं अपने बालों को लंबा करना चाहती थी, लेकिन सिर्फ चाहने से तो बाल लंबे हो नहीं जाएंगे। बालों को लंबा करने के लिए बहुत कुछ करना होता है। तो एग्जैक्टली क्या-क्या करना होता है बालों को लंबा करने के लिए, वो सब कुछ आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। आज की वीडियो आपके बहुत काम की होने वाली है, स्पेशली अगर आप अपने बालों की ग्रोथ को एक्सेलरेट करना चाहते हैं, बालों को हेल्दी बनाना चाहते हैं ओवरऑल। तो साथ ही साथ जो टिप्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, इनकी हेल्प से आप अपने बालों की थिकनेस को भी इंक्रीज कर सकते हैं। हाय एवरीवन, नमस्ते, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ जो आपके बहुत काम की होती हैं। अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरी वीडियो को शेयर करिएगा अगर आप लोगों को लगता है कि मेरी वीडियो यूज़फुल है, किसी और के काम भी आ सकती है। और अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। देखिए, जो हमारे बाल होते हैं वो हमारी स्कैल्प में से ही निकलते हैं। हमारे हेयर फॉलिकल्स हमारे स्कैल्प में ही होते हैं, तो स्कैल्प से ही बाल निकलते हैं। अब देखिए, जब हमारी स्कैल्प हेल्दी नहीं होगी, क्लीन नहीं होगी, तो हमारे बाल भी अच्छे नहीं होंगे, हमारे बाल ग्रो ही नहीं करेंगे अच्छे से। और स्कैल्प को क्लीन रखने के लिए, हेल्दी रखने के लिए मैंने एक बहुत ही अच्छा सा नेचुरल शैम्पू शेयर किया है। ये है वीडियो। ये जो शैम्पू है ये आपके बालों को और स्कैल्प दोनों को बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाता है, क्लीन बनाता है, मॉइस्चराइज रखता है। अगर आप इस शैम्पू का यूज़ करते हैं तो इससे आपके स्कैल्प बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाएगी और आपके बालों को अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा, तो आपके बाल तेज़ी से लंबे भी होंगे। और बालों की ग्रोथ को एक्सेलरेट करने के लिए, हेल्दी बनाने के लिए अपने बालों को आपको अपनी डाइट का खास ख्याल रखना होगा। इसीलिए मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे बहुत सारे डाइट प्लान भी शेयर किए हैं, बहुत सारी हेल्दी हेल्दी रेसिपी शेयर की हैं। और मैंने खुद भी ये एक्सपीरियंस किया है कि जब से मैंने अपनी डाइट को इम्प्रूव किया है, मैंने अपनी डाइट में बहुत ही हेल्दी और न्यूट्रिशियस चीज़ें ले, लेना शुरू की हैं, तब से मेरे बालों की जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी हो गई है, बाल रिग्रो भी करते हैं। मैंने ये लड्डू शेयर किया है अपने यूट्यूब चैनल पे। ये जो लड्डू है ये स्पेशली समर्स के लिए है। इसमें बहुत सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट हैं, बालों की ग्रोथ को एक्सेलरेट भी करेंगे और आपके बालों की थिकनेस को भी इंक्रीज करेंगे। और ये जो लड्डू है ये आपके ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है।
इस लड्डू की वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, इसको आप ज़रूर चेक कीजिएगा। जो तीसरी चीज़ का आपको ध्यान रखना है वो ये कि आप अपने बालों में कुछ ऐसा ज़रूर लगाइए जो आपके स्कैल्प, आपके बालों को मॉइस्चराइज करे, कंडीशन करे, डैमेज बालों को रिपेयर करे और बालों की इलास्टिसिटी को इम्प्रूव करे। मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसा शेयर करने वाली हूँ जो आपके बालों की ग्रोथ को भी एक्सेलरेट करेगा और आपके बालों को बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि ये क्या है।
मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही स्पेशल तरीके का हेयर मास्क शेयर करने जा रही हूँ जो आपके बालों को बहुत ज़्यादा मजबूत बना देता है। ये आपके बालों का ब्रेकेज बिल्कुल ख़त्म कर देता है, जिसकी वजह से आपके बाल लंबे होते हैं। साथ ही साथ ये आपके बालों को रिपेयर करने का भी काम करता है, हेयर रिग्रोथ में भी ये सपोर्ट करता है। इसको बनाने के लिए आपको जो सबसे पहला इंग्रेडिएंट चाहिए वो है राइस यानी चावल। आपके घर पे जो भी राइस है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ऑर्गेनिक राइस होगा तो आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। देखिए जो राइस होता है इसके अंदर इनोसिटॉल नाम का एक इंग्रेडिएंट होता है जो कि हेयर क्यूटिकल के अंदर बहुत आसानी से पेनिट्रेट कर जाता है और ये आपके बालों को बहुत ही अच्छे तरीके से अंदर से रिपेयर करने का काम करता है। तो जो भी डैमेज हुआ रहता है आपके हेयर क्यूटिकल में वो बहुत ही अच्छे से रिपेयर हो जाता है, जिसकी वजह से बालों का ब्रेकेज एकदम ख़त्म हो जाता है, स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाती है। तो डैमेज अगर आपके बालों का ख़त्म हो जाता है, ब्रेकेज ख़त्म हो जाता है और स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है तो आपके बाल लंबा होना शुरू हो जाते हैं। इसको अच्छे से वॉश कर लीजिए ताकि जो भी गंदगी है वो निकल जाए। और जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है यहाँ पे ये है फ्लैक्स सीड। फ्लैक्स सीड के अंदर बहुत सारा विटामिन ई होता है। विटामिन ई हेयर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है। फ्लैक्स सीड के अंदर एक तरीके का जेल होता है जो आपके बालों को मॉइस्चराइज करता है, रिपेयर करता है और साथ ही साथ बालों के क्यूटिकल को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना देता है। आपके जो बालों का क्यूटिकल होता है वही प्रोटेक्टिव लेयर होता है जो आपके बालों को डैमेज से, हीट से प्रोटेक्ट करने का काम करता है। तो जब आपके बालों का प्रोटेक्टिव लेयर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा तो आपके बालों को वो बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट करेगा और आपके बाल लंबे होंगे। तो आपको यहाँ पे फ्लैक्स सीड भी ज़रूर इस्तेमाल करना है। फ्लैक्स सीड आपके बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। साथ ही साथ ये आपकी स्कैल्प को भी नरिश करता है और आपकी स्कैल्प में जो भी इन्फ्लेमेशन होता है उसको ख़त्म करता है। तो ये आपकी स्कैल्प को हेल्दी बनाने का काम भी करता है। अब आपको क्या करना है कि चावल को और ये फ्लैक्स सीड को एक साथ कंबाइन कर लीजिए। और यहाँ पे जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है रोज़मेरी हर्ब। रोज़मेरी हर्ब आपके बालों की रिग्रोथ के लिए बहुत अच्छी होती है। अगर आपको अपने बालों को रिग्रो करना है, बालों को घना बनाना है तो रोज़मेरी हर्ब का आप इस्तेमाल ज़रूर करिएगा। आप ड्राई रोज़मेरी हर्ब का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, वो भी इक्वली बेनिफिशियल होती है। तो मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। जो जो चीज़ें मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, आपको ये दो चीज़ें राइस और फ्लैक्सीड तो मिल ही जाएगी, आपको हो सकता है रोज़मेरी हर्ब ना मिले तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप अमेज़ॉन से बहुत आराम से इसको ख़रीद सकते हैं।
तो रोज़मेरी हर्ब आप ले लीजिए। उसके बाद कुछ इंग्रेडिएंट हमें और ऐड करने हैं जो आपके बालों को घना बनाने का काम करते हैं और आपके बालों को मजबूत बनाने का काम करते हैं। तो आपको यहाँ पे इस्तेमाल करना है प्याज का छिलका, वो भी रेड वाली अनियन का छिलका। देखिए, जो रेड अनियन का छिलका होता है इसके अंदर भरपूर मात्रा में सल्फर होता है जो कि केराटिन का बिल्डिंग ब्लॉक होता है। केराटिन एक तरीके का प्रोटीन होता है जिससे हमारे बाल बने होते हैं। तो ये केराटिन के फॉर्मेशन में हेल्प करता है, जिसकी वजह से आपके बाल रिग्रो भी करते हैं। प्याज का छिलका भी अच्छे से वॉश कर लीजिए ताकि जो भी गंदगी हो इसमें वो निकल जाए और प्याज का छिलका एकदम साफ सुथरा हो जाए। अब आपको कांच का एक डिब्बा लेना है, कांच का एक जार लेना है। इसमें सारे इंग्रेडिएंट जो मैंने आपको दिखाए सब इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद आपको इसमें पानी भरना है। पानी भरने के बाद आपको इसको फर्मेंट करना है। तो इसको दो दिन के लिए छोड़ दीजिए। अभी बहुत गर्मी है तो एक दिन भी सफिशियंट है, तो पूरा चौबीस घंटे के लिए इसको छोड़ दीजिए ताकि ये अच्छे से फर्मेंट हो जाए। जब ये अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा तो ये और ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, इसको अच्छे से ढक देना है और इसको छोड़ देना है इसी तरीके से पूरे चौबीस घंटे के लिए। जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने इसमें ऐड किए हैं वो फर्मेंट भी हो जाएंगे और एक्टिवेट भी हो जाएंगे। अभी चौबीस घंटे हो चुके हैं और ये बहुत अच्छे से फर्मेंट हो चुका है और आप देख सकते हैं इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो जेल की तरह हो गई है, यानी कि जो फ्लैक्सीड के अंदर जेल है वो रिलीज़ होना शुरू हो गया है। अब मैं क्या करूँगी, सभी चीज़ों को ग्राइंडर में डाल देना है और इसमें एक इंग्रेडिएंट और डालना है और वो है एलोवेरा जेल। आपको फ्रेश एलोवेरा जेल लेना है, इसको भी ज़रूर इसमें डालिएगा। एलोवेरा जेल के भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, स्पेशली अगर आप अपने बालों को लंबा करना चाहते हैं तो एलोवेरा जेल का यूज़ ज़रूर करिएगा। अब क्या करना है, अच्छे से ग्राइंड कर लेना है इसको। ग्राइंड करने के बाद हमें इसको स्ट्रेन भी कर लेना है। स्ट्रेन करने के बाद हमें क्या करना है, इसको अपने साफ़ सुथरे बालों में ही लगाना है। गंदे बालों में लगाएंगे तो आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसीलिए जब भी आप हेयर मास्क लगा रहे हैं तो आपके बाल साफ़ सुथरे होने चाहिए ताकि डायरेक्टली हेयर मास्क आपके स्कैल्प तक पहुंचे, बालों की जड़ों तक पहुंचे। अगर आपके बालों में ऑयल होगा या फिर गंदगी होगी, मतलब गंदे होंगे आपके बाल, तो आपके बालों की जड़ों में और स्कैल्प तक डायरेक्ट ये हेयर मास्क पहुंच ही नहीं पाएगा और इसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। इसीलिए आपको इसको अपने साफ़ सुथरे बालों में लगाना है। लगा के क्या करना है आपको कि छोड़ देना है पूरे दो घंटे के लिए, तीन घंटे के लिए। उसके बाद नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश करना है। इसको आपको पंद्रह दिन में एक बार ज़रूर करना है। अगर आपके बाल हाई पोरोसिटी के हैं तो आप इसको हर हफ्ते कर सकते हैं, आपको बहुत सारे फ़ायदे होंगे। ये जो हेयर मास्क है ना, ये आपके बालों को ग्रो होने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। साथ ही साथ ये आपके बालों को रिग्रो भी करता है, आपके बालों को मजबूत बनाता है, एक बहुत ही अच्छी सी शाइन ऐड करता है आपके बालों में।
बालों को मॉइस्चराइज करने के लिए आपको ऑयलिंग भी करनी है हफ्ते में एक दिन। एक दिन हफ्ते में आपको ऑयलिंग ज़रूर करनी है, ये बिल्कुल भी नेसेसरी है, इसको स्किप नहीं करना है।
मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे समर स्पेशल ऑयल शेयर किया है, ये है वीडियो, आप देख सकते हैं। तो इसको भी आप ज़रूर चेक कीजिएगा। ये स्पेशली समर्स के लिए बहुत अच्छी है। ये आपके बालों को धूप से भी प्रोटेक्ट करती है, बालों को मॉइस्चराइज भी करती है और डैमेज बालों को रिपेयर भी करती है। हफ्ते में एक दिन आप इस ऑयल को ज़रूर लगाइए, बहुत सारे फायदे होंगे आपको। चौथी चीज़ का आपको ध्यान रखना है वो ये कि आपको अपने बालों के साथ जेंटल रहना है। जैसे कि आप कंघी करते हैं तो कॉम्ब करते वक्त भी आप अपने बालों के साथ बहुत जेंटल रहिए। अगर आप अपने बालों को बहुत ज़्यादा खींचेंगे तो आपके बाल ऑब्वियस सी बात है कि बहुत ज़्यादा टूटेंगे, गिरेंगे। तो इसलिए आप अपने बालों को बहुत अच्छे से सुलझाइए। और मैं आपको स्पेशली इस तरीके की जो वुड की कॉम्ब आती है उसको रिकमेंड करूंगी, क्योंकि जो वुड की कॉम्ब होती है ये आपके स्कैल्प का जो ऑयल होता है, जो नेचुरल ऑयल होता है, उसको throughout the hair strand बहुत अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट करती है। जब आप इसे कॉम्ब करते हैं ना तो ये यहाँ से ऑयल लेके आपके पूरे बालों में अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट करती है, जिसकी वजह से आपके बाल हेल्दी होते हैं और अच्छे से मॉइस्चराइज्ड रहते हैं। तो इस तरीके की वुडन कॉम्ब आप ज़रूर यूज़ करिए, बहुत सारे फायदे होंगे। इस तरीके की कॉम्ब का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आपको वैसे वुड की कॉम्ब कहीं भी मिल जाएगी, जनरल स्टोर पे भी मिल जाएगी, आप वहां से भी ले सकते हैं। अब जो नेक्स्ट चीज़ का आपको ध्यान रखना है वो ये कि आपको प्रोटेक्टिव हेयर स्टाइल करनी है ताकि आपके बाल प्रोटेक्ट रहें। अगर आप अपने बालों को हमेशा खोल के रखते हैं तो आपके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाएंगे, क्योंकि जो बालों का क्यूटिकल है ना वो ब्रेक होने लगता है, वो मतलब डैमेज होने लगता है। तो इसलिए आपको प्रोटेक्टिव हेयर स्टाइल रखनी है। कभी-कभी ठीक है आप अपने बाल खोल के रख सकते हैं, लेकिन अगर हमेशा आप अपने बालों को खोल के रखेंगे तो आपके बाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे। ये खुद मेरा भी एक्सपीरियंस है। जब मैं कॉलेज टाइम में थी या फिर कुछ साल पहले की मैं बात करूं, जब मैं उतना मुझे कुछ नॉलेज नहीं था हेयर के बारे में, तो मैं ऐसे अपने बाल खोल के रखती थी, कहीं भी जाती थी तो ऐसे खुले रहते थे मेरे बाल, और मेरे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई, डैमेज्ड और रफ हो गए थे। साथ ही साथ मेरे बालों की जो ग्रोथ है ना वो काफ़ी स्लो थी। तो इसलिए आपको प्रोटेक्टिव हेयर स्टाइल रखनी है। तो क्या करना है, इस तरीके से चोटी बना लेना है जैसे मैं बना रही हूँ, और साथ ही साथ आपको रबर बैंड का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको सैटिन या फिर सिल्क के बैंड का इस्तेमाल करना है। सैटिन और सिल्क का जो बैंड होता है ये आपके बालों को बहुत अच्छे से सुलझा के रखता है, बालों को डैमेज बिल्कुल भी नहीं करता। रबर बैंड जो होता है वो आपके बालों को बहुत ज़्यादा डैमेज करने का काम करता है। और जो नेक्स्ट चीज़ का आपको ध्यान रखना है वो ये कि आपको अपने बालों में कभी भी केमिकल, हीट टूल्स या फिर ब्लो ड्राई, जो हॉट ब्लो ड्राई होती है वो सब नहीं करना है। जितना नेचुरल हो सकता है नेचुरल रहिए अपने बालों के साथ, आपके बाल कभी भी ख़राब नहीं होंगे, यकीन करिए। लेकिन सारी नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करना है, shampoo, conditioner, hair mask, hair serum, सब कुछ। मैंने सारा चीज़ अपने यूट्यूब चैनल पे शेयर किया है। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल को अच्छे से चेक करेंगे तो आपको अपने बालों से रिलेटेड हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिल जाएगा। और साथ ही साथ मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक स्पेशल तरीके का सप्लीमेंट शेयर किया है जो आपकी बॉडी में न्यूट्रिएंट के एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि जो भी चीज़ें आप खाते हैं उनका सारा न्यूट्रिएंट आपकी बॉडी को मिल जाता है और आपके बालों तक पहुंचता है। फिर देखिए आपके बाल बहुत तेज़ी से लंबे भी होते हैं, घने भी होंगे, हेयर लॉस भी स्टॉप हो जाएगा। ये रही वीडियो, इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, जरूर चेक कीजिएगा।
तो ये थी मेरी आज की वीडियो। इस तरीके की बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को और मेरी वीडियो को शेयर करिएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगी आपको तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।